हेलो एवरीवन, नमस्ते and welcome back to my channel. आज मैं आप आप सबके साथ शेयर कर रही हूँ एक fish curry का रेसिपी जो बहुत ही ज़्यादा सिंपल है और बहुत क्विकली बन जाता है। और इस fish curry को बनाने के लिए मैंने एक के जी रोहू फ़िश लिया है। आप कोई भी फ़िश का यूज़ कर सकते हो, मैकरल, टिलापिया, कोई भी फ़िश चलता है इस fish curry के लिए। और मैंने इस fish curry को मैरिनेट करने के लिए हल्दी, चिली पाउडर और नमक का यूज़ किया है। अभी अच्छे से मिला के इस फ़िश को मैरिनेट करने के लिए रख देंगे। आपके पास टाइम है तो आप ओवरनाइट भी रख सकते हो मैरिनेशन मैरिनेट करके। मैंने बस हाफ एन आवर तक रखा है। अगर आप ओवरनाइट रखते हो तो फ्रिज में रखिएगा। तो चलिए fish curry का करी को बनाने के लिए स्टार्ट करते हैं। अभी हाफ एन आवर हो चुका है, ये फ़िश मैरिनेट हो चुका है और मैंने इधर एक पैन में मस्टर्ड ऑयल लिया है फ्राई करने के लिए और सारे फ़िश को डाल दिया। आप इस फ़िश को फ्राई करने के लिए कोकोनट ऑयल का भी यूज़ कर सकते हो या कोई भी कुकिंग ऑयल का ऐड कर सकते हो। मुझे मस्टर्ड ऑयल का टेस्ट बहुत अच्छा लगता है, इसीलिए मैं हर रेसिपी में मस्टर्ड ऑयल का यूज़ करती हूँ। अगर आप साउथ में रहते हो तो उधर कोकोनट ऑयल बहुत चलता है, तो आप कोकोनट ऑयल का ज़रूर यूज़ कीजिएगा। Fish curry में उसका भी टेस्ट बहुत अच्छा आता है। फ़िश को अच्छे से चारों तरफ से फ्राई कर लीजिएगा। अभी फ़िश फ्राई हो चुका है, मैंने फ़िश को सेपरेटली रख दिया है और दूसरे पैन में मैंने ऑयल लिया है, mustard oil one tablespoon. Oil heat up होने के बाद मैं Cumin seeds जीरा का यूज़ करूँगी वन टेबलस्पून और वन टेबलस्पून कलौंजी लिया है मैंने। अगर आपके पास कलौंजी नहीं है तो आप सिर्फ जीरा का यूज़ कर सकते हो, कलौंजी को आप स्किप कर सकते हो। अच्छे से मिलाइए, अच्छे से फ्राई कर लीजिएगा। जीरा अच्छे से फ्राई होने के बाद 1 onion ऐड करेंगे। मैंने 1 चॉप्ड अनियन लिया है और चिलीज़ लिया है, Green chillies 6 पीसेस। आप अपने टेस्ट के हिसाब से चिलीज़ डाल सकते हो। अच्छे से फ्राई कर लीजिए। अनियन को ब्राउन होने तक पकाएंगे। अभी आप देख सकते हो अनियन अच्छे से ब्राउन हो चुका है। अभी इस स्टेज पे एक टोमेटो का यूज़ करेंगे, एक टोमेटो डालेंगे। मैंने एक मीडियम साइज़ का टोमेटो लिया है। अच्छे से मिक्स कर लीजिएगा और टोमेटो को अच्छे से पकने तक पकाएंगे। एक मिनट तक पकाएंगे टोमेटो को।
अभी आप लोग देख सकते हो टमाटो अच्छे से पक चुका है, अच्छे से मिलाइएगा। और इस स्टेज पे जिंजर गार्लिक ऐड करेंगे। One tablespoon ginger and one tablespoon garlic add किया है मैंने, चॉप्ड यूज़ किया है। आप जिंजर गार्लिक का पेस्ट भी यूज़ कर सकते हो। अच्छे से मिलाइएगा और अभी इसको भूनेंगे जब तक जिंजर गार्लिक का स्मेल ना चला जाता। अभी एक मिनट हो चुका है और जिंजर गार्लिक अच्छे से फ्राई हो चुका है, इसमें से स्मेल भी जा चुका है। अभी इस स्टेज पे सारा ड्राई मसाला साथ में डाल देंगे। चिली पाउडर, Coriander powder और Cumin seeds पाउडर और हल्दी एक साथ डाल देंगे। अच्छे से भून लीजिएगा मसाले को। मैंने नमक भी साथ में ऐड कर दिया। अच्छे से मिक्स कर लीजिएगा। अगर आपको लगता है मसाला बहुत ड्राई है, आप थोड़ा पानी का भी यूज़ कर सकते हो ताकि मसाला ना जले। अभी करीब एक मिनट हो चुका है, मैंने मसाला को अच्छे से फ्राई कर लिया है, लेकिन थोड़ी देर तक और पकाए मच पकाएंगे, अच्छे से फ्राई कर लेंगे मसाले को। जस्ट थर्टी सेकेंड तक फिर से थोड़ा भून लेंगे मसाले को। अभी आप देख सकते हो मसाला एकदम अच्छे से भून भून के रेडी है। अभी ये स्टेज पे हम लोग गर्म पानी ऐड करेंगे। पानी आप उतना ही ऐड कीजिए जितना आपको करी में चाहिए। मैंने इधर एक कप गर्म पानी ऐड किया है, मुझे इतना ही करी चाहिए। अगर आपको थिक ग्रेवी चाहिए तो पानी थोड़ा कम डालिएगा। इस स्टेज पे हम लोग Coriander leaves, धनिया पत्ता का भी यूज़ करेंगे, ऐड करेंगे। अच्छे से मिलाइए। अगर आपके पास कसूरी मेथी है तो आप उसका भी थोड़ा सा ऐड इस स्टेज पे कर सकते हो। मैंने ऐड नहीं किया है, मैंने सिर्फ धनिया पत्ता का ऐड किया है। अभी एक उबाल आने तक इसको पकाएंगे। अभी आप देख सकते हो एक उबाल आ चुका है। अच्छे से मिलाइए। अभी जितना भी फ्राई फ़िश है आराम से एक एक करके आप डाल लीजिए करी में। अच्छे से फ़िश को डालिएगा, फ़िश वरना टूट जाएगा। सारे फ़िश को अच्छे से डालने के बाद आप आराम से fish curry को थोड़ा हिलाइए स्पून से, वरना फ़िश टूट जाएगा। ऐसे आराम से सारे ग्रेवी को ऊपर डाल दीजिए फ़िश के ऊपर। Coriander leaves को भी ऊपर से डाल दीजिए।
अभी बस एक उबाल आने तक पकाएंगे इसको। अभी आप लोग देख सकते हो fish curry एकदम रेडी है। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा आपको मेरा fish curry का रेसिपी कैसा लगा। Until then, see you and thank you.